एक मेरे साथ जो है हमारे आरवूर्टाउन जो निजाम बार्ट डिस्टिक्टिक में आता है उसके पुरी कमेटी के लोग हाई वे हैं यहां परbars आर्मूर्टाउन के सदर जनाब शेख माजीद साहब यहां पर हैं और हमारे यूद के जो आर्मूर्टाउन के इंचाज हैं सदर हमारे अवेश साहब हैं और हमारे साजीद साहब हैं और हमारे आर्मूर्टाउन के जनल सेक्रेटरी मुहमत पाशा साहब हैं यह तमाम लोग ज कई दिन से मेर सेटाइच में हैं कि कोई भी मसला रहो चाहे कोई भी भी है तो इनकी जिम्मेदारी बढ़ाते हुए इनको जो है आर्मूर टाउन का वाइस प्रेसिडंट बनाया जा रहा है इनको जिम्मेदारी दी जा रही है आर्मूर आर्मूर और निजामबाद भाइसा बोदन निर्मल कामारेटी अला के फजल से तमाम डिस्टिकों में एक खामोश तुफ़ा ना रहा है जो दोहजार देविस के अंदर मालूम होगा बहुत मेहनत कर रहे हैं और रिसेंट्ली जो बालकूंडे की मस्जिद पाल तो इसेट पूर में एक चिटापूर में चिटापूर में जाम मस्जिद है वहाँ पर तो ह пошती पहले एक मस्जिद को गेट लगवाई थे तो गेट में जबरदस्ती वहांके इरिगेशन डिपार्टमेंट वाले और महां के विलेज डिवलेप्मेंट कमेटी वाले गेट को तुड़ा दिये तो सबसे पहले वहां पर मौखे वारदात पर पहुशने वाले यही लोग थे हमारे शेख माजीद साहब हमारे अवेस और साजीद साहब वहाँ पर गये जाकर हो गये मस्जिद की कमेटी वालों से मुलाख़त किये और जितना हो सकता वहाँ पर कोशिश करें तो मुससिल यह बहुत एक्टिव बाड़ी है यह हमारी महां की अगर कोई अवेटी जाइन करना चाहरे है तो हमारे शेख माजीद साहब वहां के सदर है उनसे मुलाख़त कर सकते हैं तो इंशालला अगर आपको मुबारक करे यह बहुत ही खीमती चीज़ है मजलित बचाव तहरी की नायब सदर बनना आप आरमोर के काटों का ता जाई है अपनी चाहरे अगर आपको खुबूल करे शुक्रिया मैं हमारे माजीद साहब का भी शुक्रिया दा करता हूँ नहीं हमें आपको मुबारक करे चाहिए